नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं YouTube channel education portal Krishna. आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से बिहार सरकार शिक्षा विभाग की ओर से एक पत्र जारी किया गया है, जिसका पत्रांक 138 और दिनांक 31 एक 2023 है। इस पत्र में स्पष्ट रूप से इस विषय को अंकित किया गया है कि वैसे भूमिदाता जो प्राथमिक विद्यालय के लिए भूमि दान करते हैं तो उस प्राथमिक विद्यालय का नामकरण उस भूमिदाता के नाम से होगा। उसके बाद उत्क्रमित मध्य विद्यालय के लिए जो भूमिदाता भूमि दान करते हैं उसके नाम से वह विद्यालय यानी कि उत्क्रमित मध्य विद्यालय संचालित होगा। और इसके साथ साथ माध्यमिक और उच्च माध्यमिक विद्यालय के लिए यदि भूमिदाता जमीन दान करते हैं उस विद्यालय के लिए तो उसके नाम से वह विद्यालय संचालित होगा। बहुत सारे ऐसे विद्यालय हैं, नवसृजित प्राथमिक विद्यालय, जो अभी भी लैंडलेस है यानी कि भूमिहीन है, दूसरे विद्यालय में वह संचालित हो रहा है। और इसके साथ साथ उत्क्रमित मध्य विद्यालय में पर्याप्त भूमि भी नहीं है, वह भी इसी तरह से संचालित हो रहा है। तो बिहार सरकार शिक्षा विभाग की ओर से पूर्व में विभागीय संकल्प संख्या के प्रावधानों के अनुसार से जो प्रावधान किए गए थे, यानी कि पुराने प्रावधान के अनुसार से जो प्रावधान बताया गया था, उसको विलोपित करते हुए, उसको समाप्त करते हुए नए नियम को लागू किया है और जिसका पत्रांक आप पत्र भी देख सकते हैं, पत्र को भी हम लोग संक्षेप में अध्ययन करेंगे। और इस पत्र में मुख्य बातें क्या-क्या है, कितनी ज़मीन नवसृजित प्राथमिक विद्यालय के लिए दान देना है, उसके बाद उत्क्रमित मध्य विद्यालय के लिए कितनी ज़मीन दान देना है, इसके साथ साथ माध्यमिक और उच्च माध्यमिक विद्यालय के लिए कितनी ज़मीन दान देना है, जो कि नामकरण उन भूमिदाता के नाम से वह विद्यालय संचालित होगा। तो इसकी विशेष चर्चा हम लोग बोर्ड पर आकर के करते हैं। तो प्राथमिक विद्यालय के लिए उस पत्र को यदि आप अवलोकन करेंगे, स्पष्ट रूप से पढ़ेंगे, तो उसमें स्पष्ट इस बात की चर्चा की गई है कि प्राथमिक विद्यालय के लिए कम से कम यानी कि न्यूनतम 20 डेसिमल यानी कि 20 डिसमिल ज़मीन की ज़रूरत है। तो 20 डिसमिल ज़मीन कहने का अर्थ हो गया, आप थोड़ा सा हम लोग अमानत को यहाँ से लेकर के चलते हैं, इसे स्पष्ट कर लेंगे। 20 डिसमिल ज़मीन का अर्थ हो गया आ, कितना दूर और कितना कट्ठा, इसको हम लोग क्लियर करते हैं। तो आप स्पष्ट रूप से इस बात को जानते हैं कि एक डिसमिल में एक डिसमिल में छः दशमलव चार धूर होता है। तो हम लोग 20 डिसमिल को देखते हैं कितना धूर कितना कट्ठा होता है, इतनी ज़मीन दान देनी होगी प्रत्येक जन सहयोग से, प्रत्येक भूमिदाता से यह जो कार्य है इसको पूरा किया जाएगा। तो एक डिसमिल में हम लोग जानते हैं कि छः दशमलव चार धूर होता है, और अब 20 डिसमिल में तो 20 डिसमिल में छः दशमलव चार गुना इसमें बीस से गुना करेंगे तो यह धूर हो जाएगा, अर्थात यह हो जाएगा चार दूनी आठ, छः दूनी बारह, एक अंक के बाद पॉइंट यानी कि एक सौ अट्ठाईस यह धूर होता है। इसमें 128 में यदि हम 20 से भाग देते हैं तो यह कट्ठा में परिवर्तित हो जाएगा, यानी कि छः दशमलव चार कट्ठा यह होगा। यानी कि प्राथमिक विद्यालय जो नवसृजित प्राथमिक विद्यालय है उसके लिए जन सहयोग की आवश्यकता है और वह भूमिदाता यदि छः दशमलव चार कट्ठा जमीन देते हैं तो उसके नाम से वह विद्यालय संचालित होगा, या तो फिर उसके इच्छा अनुसार से किसी अन्य व्यक्ति के नाम से वह विद्यालय संचालित होगा, प्राथमिक विद्यालय। तो प्राथमिक विद्यालय के लिए 20 डिसमिल की ज़रूरत होगी और 20 डिसमिल कहने का अर्थ हो गया कि छः दशमलव चार कट्ठा जमीन दान देने की आवश्यकता है। अब हम लोग उत्क्रमित मध्य विद्यालय की चर्चा कर लेते हैं। तो इसमें 50 डिसमिल ज़मीन देने की ज़रूरत है। 50 डिसमिल ज़मीन का अर्थ इस प्रकार इसको भी समझ लेते हैं कि एक डिसमिल में छः दशमलव चार धूर स्पष्ट है, तो 50 गुना छः दशमलव चार यह धूर हो गया। इसको गुना कीजिएगा तो यह पाँच चौक बीस, छः पंचे तीस, बत्तीस और एक जीरो एक पॉइंट लगाएंगे, यानी कि तीन सौ बीस धूर जमीन हो जाता है। इसे कट्ठा में यदि परिवर्तित करेंगे तो 320 बटे 20 से भाग देंगे तो यह कट्ठा में हो गया सोलह दूनी बत्तीस, यानी कि सोलह कट्ठा ज़मीन की आवश्यकता होगी उत्क्रमित मध्य विद्यालय के लिए। यानी कि 50 डिसमिल मीन्स हो गया सोलह कट्ठा ज़मीन की ज़रूरत होगी और उस ज़मीनदाता के नाम से पुनः वह विद्यालय संचालित होगा, यानी कि उसका नामकरण उसी के नाम से उस विद्यालय का हो जाएगा। अब माध्यमिक और उच्च माध्यमिक की बात कर लें तो इसमें 75 डिसमल ज़मीन की ज़रूरत होगी और इसे भी उसी प्रकार से धूर और कट्ठा में यदि कन्वर्ट करना चाहते हो तो 75 गुना छः दशमलव चार या धूर में कन्वर्ट हो गया और इसे गुना करने के बाद आपका हो जाएगा चार सौ अस्सी, पाँच चौक बीस, एक जीरो आएगा, यानी कि अड़तालीस सौ धूर यहाँ पे पॉइंट लगेगा, यानी कि स्पष्ट है 480 धूर ही होगा। इसे आप कट्ठा में परिवर्तित करेंगे तो 480 बटे बीस कटा दीजिए, दो दूनी चार, अर्थात 24 कट्ठा ज़मीन देने की ज़रूरत होगी। तो माध्यमिक और उच्च माध्यमिक विद्यालय के लिए 24 कट्ठा ज़मीन यदि भूमिदाता देते हैं तो उसके नाम से पुनः वह विद्यालय संचालित होगा, या तो फिर वह यदि चाहते हो कि हम ज़मीन दान दे दिए हैं लेकिन मेरे जो संबंधी है, मेरे जो हितैषी है, उसके नाम से यह विद्यालय संचालित कराना चाहता हूँ तो वह विद्यालय संचालित होगा। तो स्पष्ट है कि प्राथमिक विद्यालय के लिए 20 डिसमिल की ज़रूरत होगी ज़मीन और इसमें छः दशमलव चार कट्ठा, 20 डिसमिल में छः दशमलव चार कट्ठा हो गया। उत्क्रमित मध्य विद्यालय के लिए 50 डिसमिल की ज़रूरत होगी, अर्थात 16 कट्ठा ज़मीन की ज़रूरत होगी और माध्यमिक और उच्च माध्यमिक के लिए 75 डिसमिल ज़मीन की ज़रूरत होगी, जिसमें से 24 कट्ठा यानी कि 75 डिसमिल मीन्स 24 कट्ठा ज़मीन की आवश्यकता होगी। इस प्रकार से उन भूमिदाता के सहयोग से आ, वह जो विद्यालय संचालित होगा, यानी कि विद्यालय में जो शिलापट लगेगा उन्हीं के नाम से यह संचालित होगा। यदि हम लोग पत्र का बारीकी से अध्ययन करना चाहते हो तो इसे भी हम लोग देख लेते हैं कि, कि उस पत्र में मुख्य रूप से क्या बातें अंकित की गई है। तो बिहार सरकार शिक्षा विभाग संकल्प है, दिनांक इकतीस एक दो हज़ार तेईस की यह तिथि में पत्र जारी किया गया है। पत्रांक आप यहाँ पे सबसे ऊपर देख सकते हैं एक सौ अड़तीस है। विषय स्पष्ट रूप से अंकित किया गया है कि राज्य के प्राथमिक, माध्यमिक, माध्यमिक, उच्च माध्यमिक यानी कि मध्य विद्यालय की भी चर्चा है कि जन सहयोग से भूमि एवं भवन प्राप्त करने एवं विद्यालय का नामकरण करने के संबंध में है। हम लोग आगे से यहाँ से पत्र का अध्ययन करते हैं कि भूमि एवं भवन निर्माण हेतु जन सहयोग की भागीदारी आवश्यक है। अतएव राज्य सरकार के द्वारा सम्यक विचारोपरांत राज्य के प्राथमिक, मध्य माध्यमिक और उच्च माध्यमिक विद्यालयों के लिए जन सहयोग से भूमि एवं भवन प्राप्त करने हेतु पूर्व में निर्गत विभागीय संकल्प संख्या 514 दिनांक तीन चार दो हज़ार तेरह एवं संकल्प संख्या चौदह सौ बिरानवे दिनांक उन्नीस ग्यारह दो हज़ार चौदह के प्रावधानों को विलोपित करते हुए, यानी कि इस प्रा, उस प्रावधान को हटाते हुए निम्नवत प्रावधानों को लागू किया जाता है कि यानी कि निम्नवत प्रावधान किए जाते हैं, यानी कि नए प्रावधान को लागू किया गया है। स्पष्ट है कि नए प्राथमिक विद्यालय के लिए न्यूनतम 20 डिसमल भूमि दान देने की आवश्यकता है और दान देने वाले का नाम अथवा उसके द्वारा इच्छित व्यक्ति के नाम पर प्राथमिक विद्यालय का नाम रखा जाएगा। उत्क्रमित मध्य विद्यालय के लिए 50 डिसमल यानी कि आधा एकड़ जमीन की ज़रूरत है। भूमि देने वाले भूमिदाता के नाम पर अथवा उस उनके द्वारा इच्छित व्यक्ति यानी कि उनके इच्छानुसार से जिस व्यक्ति का नाम वह देना चाहते हो तो मध्य विद्यालय का नाम रखा जाएगा। और आगे है कि यदि पूर्व से यह विद्यालय किसी के नाम पर नहीं हो, यानी कि वह विद्यालय किसी के नाम पर नहीं होना चाहिए पूर्व से। उक्त माप से कम भूमि देने वाले का नाम विद्यालय के मुख्य द्वार के बगल में शिलापट पर अंकित किया जाएगा, यानी कि उतनी भूमि जो 50 डिसमल भूमि यदि नहीं देते हैं तो उस विद्यालय के बगल में, यानी कि विद्यालय का जो बिल्डिंग है, जो द्वार है, उसके बगल में शिलापट पर उसका नामकरण किया जाएगा। और यदि वह पूर्ण जो डिमांड ज़मीन की रखी गई है पचास डिसमल, यदि उतना वह दान करते हैं या तो फिर बीस डिसमल दान करते हैं या तो पचहत्तर डिसमल दान करते हैं, तो वैसी स्थिति में वह विद्यालय उसी के नाम से संचालित होगा। आगे है कि प्राथमिक विद्यालय को यदि सरकारी भूमि उपलब्ध है, यहाँ से समझते हैं हम लोग, यदि उस प्राथमिक विद्यालय को सरकारी भूमि उपलब्ध है और भूमिदाता के द्वारा न्यूनतम तीन पक्का कमरों का बरामदा सहित निर्माण सरकार के मापदंड के अनुसार कराया जाता है, यानी भवन का निर्माण यदि करते हैं तीन मकान और उसके साथ साथ बरामदा, तो भवनदाता के नाम पर विद्यालय का नामकरण किया जाएगा। इसी प्रकार मध्य विद्यालय में सरकार के निर्धारित मापदंड के अनुसार से बरामदा सहित पाँच पक्के कमरे का निर्माण कराने वाले भूमिदाता के नाम से वह विद्यालय संचालित होगा। कमरा, एक कमरा या दो कमरे के निर्माण करने वाले व्यक्ति के नाम का शिलापट कमरे के दीवार पर लगाया जाएगा। क्लियर है? आगे है कि माध्यमिक और उच्च माध्यमिक विद्यालयों के लिए न्यूनतम पचहत्तर डिसमल, जिसकी हम लोग चर्चा किए, चौबीस कट्ठा होता है। अधिक भूमि दान देने वाले दानदाता के नाम पर अथवा उनके द्वारा इच्छित व्यक्ति के नाम पर माध्यमिक उच्च माध्यमिक विद्यालय का नाम रखा जाएगा, यदि पूर्व से वह विद्यालय किसी के नाम से संचालित नहीं हो रहा है तभी। पचहत्तर डिसमिल से कम भूमि देने वाले का नाम विद्यालय के मुख्य द्वार के बगल में शिलापट पर अंकित किया जाएगा। इसमें भी वही बातें हैं। यदि दान करने वाले भूमिदाता जीवित नहीं हो तो उनके वैध उत्तराधिकारी के आवेदन पर भूमि के संदर्भ में निर्धारित मापदंडों का पालन किया जाएगा। उसके बाद आगे है प्राथमिक विद्यालय के लिए बीस डिसमल। उसके बाद हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं अंत में कि उपर्युक्त कंडिकाओं में वर्णित प्रावधान के आलोक में विद्यालय के नामकरण का आदेश संबंधित जिला शिक्षा पदाधिकारी द्वारा निर्गत किया जाएगा। विद्यालय के नामकरण के संबंध में विवाद होने पर संबंधित जिला के जिला पदाधिकारी के द्वारा निर्णय लिया जाएगा। जिला पदाधिकारी के निर्णय के विरुद्ध प्राथमिक एवं मध्य विद्यालयों के संबंध में निदेशक प्राथमिक शिक्षा, माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक विद्यालयों के संबंध में निदेशक माध्यमिक शिक्षा के समक्ष अपील दायर की जा सकेगी, जिनका निर्णय अंतिम होगा। और यहाँ पे आदेश है कि आदेश दिया जाता है कि इस संकल्प को बिहार गजट के असाधारण अंक में प्रकाशित किया जाए तथा इसकी एक हज़ार प्रतियां निदेशक प्राथमिक शिक्षा को उपलब्ध कराई जाए। और अंततः बिहार राज्यपाल के आदेश से संयुक्त सचिव शिक्षा विभाग बिहार पटना संजय कुमार तीस एक दो हज़ार तेईस की तिथि में यह सिग्नेचर किया हुआ है। तो इस प्रकार से हम लोग इस वीडियो के माध्यम से इस बात को समझने का प्रयास किए कि बहुत सारे वैसे नवसृजित प्राथमिक विद्यालय हैं जिनका अभी तक भी भवन का निर्माण नहीं हो पाया है, या तो बहुत सारे ऐसे भी उत्क्रमित मध्य विद्यालय हैं जो भूमिहीन है, और इसके साथ साथ बहुत सारे ऐसे भी माध्यमिक और उच्च माध्यमिक विद्यालय हैं जो अभी तक भवनहीन है और अन्य भवनों में संचालित हो रहा है। तो जन सहयोग की भागीदारी के आधार पर यदि भूमि दान करते हो तो उन भूमिदाता के आधार पर, यानी कि उन भूमिदाता के नाम के अनुसार से वह विद्यालय, यानी कि वह विद्यालय का संचालन उस विद्यालय का नाम उस भूमिदाता के नाम से ही होगा। बस इस वीडियो के माध्यम से इतनी ही जानकारी हम लोगों को प्राप्त करनी थी। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching. Good bye.